तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको भारत के कुछ ऐसे लेडी डॉन के बारे में बताने वाला हूं जिससे आम जनता के साथ-साथ पुलिस फोर्स भी काफ़ी खौफ में रहा करती थी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी ही टॉप टेन वाली वीडियोज मिलती रहती हैं। नंबर टेन पर है रुबीना सिराज। रुबीना सिराज जेल में बंद छोटा शकील के गैंग के मेंबर्स को खाना पीना, पैसे और हथियार सप्लाई करती थी। अपने कनेक्शन और सौंदर्य का फायदा उठाकर वो वहां पहुंच जाती थी जहां पर किसी का भी पहुंचना संभव नहीं होता था। नंबर नाइन पर है रेशमा मेनन और शबाना मेनन। रेशमा मेनन टाइगर मेनन की और शबाना मेनन आयूब मेनन की पत्नी थी। 1993 मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट, जिसे ब्लैक फ्राइडे भी कहा जाता है, इस बॉम्ब ब्लास्ट में इन दोनों फीमेल का बहुत बड़ा हाथ था। ये दोनों इस घटना की प्राइम सस्पेक्ट भी थी और भारत में वांटेड की लिस्ट में थी। कहा जाता है ये पाकिस्तान में छिपी हुई है। नंबर एट पे है समीरा जुमानी। समीरा जुमानी गैंगस्टर अबू सलेम की पत्नी है। ये लेडी डॉन कई बॉम्ब ब्लास्ट, फ्रॉड, पैसे की वसूली जैसे अपराधों में शामिल थी। समीरा भारत से फरार है और उसका नाम मोस्ट वांटेड की लिस्ट में शामिल है। नंबर सेवन पे है shobha Iyer. shobha Iyer के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था। सालों से वे किसी भी देश की पुलिस के हाथ नहीं लगी है। नंबर सिक्स पे है Bela aunty. Bela aunty सत्तर के दशक में मुंबई में शराब का अवैध धंधा चलाती थी। अफसरों को घूस की मोटी रकम देकर वो शराब का काला काला बाजारी भी करती थी। बड़े बड़े Underworld Don भी Bela aunty के धंधे में कोई दखल नहीं देते थे। नंबर फाइव पर है संतोबेन शर्मन भाई जडेजा। संतोबेन गुजरात के काठियावाड़ की माफिया क्वीन थी। उसके खिलाफ चौदह मर्डर केस और गैंग के सदस्यों के खिलाफ 500 से ज्यादा हत्या के मामले दर्ज हैं। संतोबेन के पति को एक लोकल गुंडे ने मार दिया था। पति के मरने के बाद गैंग के कामकाज की बागडोर संतोबेन ने संभाली थी। नंबर फोर पे है jenabai daruwala. जेनाबाई पहले राशन की कालाबाजारी करती थी और बाद में उसने शराब की कालाबाजारी शुरू की। मुंबई के नागापाड़ा स्थित उसके घर पर बड़े बड़े अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर आते थे। हाजी मस्ताना उसे आपा कहकर बुलाता था। जेनाबाई का कोई गैंग नहीं था, लेकिन बड़े बड़े गैंगस्टर उसका सम्मान भी करते थे। नंबर थ्री पे है shashikala Ramesh patankar. मुंबई की सबसे बड़ी ड्रग पैडलर्स में से एक थी shashikala Ramesh patankar. इसको लोग बेबी के नाम से भी जानते थे। शशिकला पहले दूध बेचती थी। बेबी ने ड्रग बेचकर 100 करोड़ रुपए की संपत्ति जमा की थी। 2015 में उसे गिरफ्तार किया गया था।
नंबर टू पे है अंजलि माकन। अंजलि माकन ने 1.5 करोड़ रुपीस का बैंक फ्रॉड किया था, लेकिन बैंक के पास भी इसकी कोई जानकारी नहीं थी। अंजलि के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया है। नंबर फर्स्ट पर है KD kepamma. बेंगलुरु की KD kepamma साइनाइड किलर के नाम से मशहूर थी। लोगों को बहला फुसलाकर वो सुनसान स्थान पर ले जाती थी और उनसे लूटपाट करती थी और उनकी हत्या कर देती थी। केमम्मा को पहले फांसी की सजा हुई थी, लेकिन बाद में इसे उम्र कैद में चेंज किया गया था। तो फ्रेंड्स, I hope इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि भारत में सबसे खतरनाक लेडी डॉन्स कौन से हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।